आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ हलो गाइस तो हमें इस question में given है when 20 gram optically active compound is placed in a 10 decimeter tube in a 200 ml solution rotates a plane polarized light by 30 degree तो हमें निकालना है A और B what is the angle of rotation if above solution is diluted to 1 liter and what is the specific angle of rotation if above solution is diluted to 1 liter ठीक है तो हम start करते है इसको हमें क्या given है mass दिया है हमें 20 gram ठीक है और हमें volume दिया है अभी कितना 200 ml ठीक है तो हम सबसे पहले क्या करते है concentration निकाल लेते है mass basically gram per ml में ठीक है हमारी क्या हो जाएगी 20 upon 200 basically होगा हमारा 0.1 gram per ml ठीक है और हमें क्या किया है given है L दिया है 10 decimeters ठीक है और हमें दिया है angle of rotation दिया है 30 degree ठीक है basically हमारे पास theta given है 30 degree तो सबसे पहले हम क्या करते हैं सबसे पहले हम क्या करते हैं इसको हम इसका specific rotation निकाल लेते हैं ठीक है specific rotation क्या होता हमारा alpha is equals to theta upon c into L ठीक है जहाँ पर हमारा L जो length length of tube वो हमारी decimeters में होगी concentration gram per ml में होगी और theta हमारा जिसमें होता है angle में होई ठीक है degrees में radian में basically ठीक है 30 degree तो हमारे पास theta दिया है हमें 30 upon हमें concentration कितनी है 0.1 length of tube है हमारे पास 10 decimeter तो हमारा alpha कितना जाएगा ये 0.1 into 10 1 हो जाएगा तो हमारा alpha कितना जाएगा 30 degree ठीक हमारा specific rotation जो है वो कितना है हमारा specific rotation हमारा 30 degree है तो अब हमसे question पूचा गया है कि what is the angle of rotation ठीक angle of rotation मतलब क्या theta हमारा ठीक है if above solution is diluted to 1 liter ठीक है अगर इस solution को हमने dilute कर दिया 1000 liter तक 1000 1 liter तक 1000 ml तक basically तो हमारा theta पे किया effect पड़ेगा हमारा alpha होता है किया theta upon c into l ठीक है जो कि हमने alpha हमने निकाल रखा है हमारा कितना है 30 degree है 30 equals to theta upon concentration concentration हमारी के change हो गई है ठीक है हमारी के 20 gram optically active solution हमारा mass जो है वो सेम रहेगा 20 gram ठीक है हमारी length भी सेम रहेगी 10 decimeter change किसमे होगा हमारा 200 ml solution था वो अब कितना हो गए 1000 ml हो गया तो हमारा यहां पर concentration कितनी हो गएगी 10 20 है basically नहीं तो 20 upon 1000 ठीक है यह हो गई हमारी 20 upon 1000 into 10 decimeter ठीक है तो यह क्या हो गई हमारा theta upon 0.2 ठीक है यह हो गई हमारा अब हम तो हमारा alpha is question क्या हो गया हमारा theta upon 0.2 जो कि हमारा है 30 की equal तो यहां से हमारा theta कितना हो जाएगा 30 into 0.2 theta की value आगी हमारी 6 degrees ठीक है तो अगर हमने अपना solution dilute कर दिया 1000 ml तक ठीक है तो हमारा जो angle of rotation हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा 6 degrees ठीक है second पर बढ़ते हम B हमारा क्या है what is the specific angle of rotation if above solution is diluted to 1 liter ठीक है specific angle of rotation पर क्या फरक पड़ेगा specific rotation angle हमारा क्या है हमारा alpha theta upon c into l ठीक है ठीक है तो हमारा alpha जो हमने अभी निकाला वो कितना है 30 degree और जो हमारा alpha होता है specific rotation होता है वो हमारा concentration पर length of tube पर किसी पर depend नहीं करता है वो independent होता है इन सब चीजों से ठीक है तो हम अगर चाहें हम से हम से कहा गया कि if solution is diluted solution 1 liter तक dilute कर दिया जा है 2 liter तक या कुछ न भी ठीक है tube के लिएंद कितनी भी बढ़ा दी जा है घटा दी जा हमारा जो specific angle of rotation है वो उस solution का वो हमेशा same रहेगा ठीक है तो हमारा जो इस case में हमारा alpha रहेगा वो हमारा 30 degrees ही रहेगा ठीक है तो हमारा जो answer है वो 6 degrees है और 30 degrees है ठीक है गाइस Thank you